Rivers and lakes के पार्ट सेकंड की वीडियो में दोस्तों हम आप सभी का स्वागत करते हैं। दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो दोस्तों अभी तक हमने rivers एंड lakes की आपको दो वीडियो जो है प्रोवाइड कर चुके हैं। पहले तो हमने आपको एक्सप्लेनेशन पार्ट जो था वो प्रोवाइड किया था, अब दूसरा जो है हमने part first MCQ rivers and lakes का प्रोवाइड कर दिया है, तो जिसमें हमने 50 क्वेश्चन जो है डिस्कस किए। अब स्टार्ट करेंगे सेकेंड वीडियो के साथ। करते हैं दोस्तों आज के क्वेश्चन को। तो दोस्तों पिछली वीडियो में हमने जो है 50 क्वेश्चन जो है डिस्कस कर लिए थे, तो आज हम स्टार्ट करेंगे अपने fifty first, fifty first question से आज हम स्टार्ट करेंगे दोस्तों। तो आज का जो हमारा फिफ्टी फर्स्ट क्वेश्चन है वो रहेगा the largest riverine is island in India is. तो लार्जेस्ट रिवराइन दोस्तों आइलैंड भारत में कौन सा है? तो इसका जो सही उत्तर रहेगा option number C that is Majuli. तो पिछली वीडियो में भी हमने आपको ये डिस्कस किया था, ये बताया था कि माजुली जो आइलैंड है ये कौन से रिवर में पड़ता है, ठीक है। तो ये आप पिछली वीडियो जो है mcq की उसको देख लीजिए। तो अब डिस्कस करते हैं अपने फिफ्टी सेकेंड क्वेश्चन को। तो फिफ्टी सेकेंड क्वेश्चन पे चलते हैं। The second river largest river basin in India is of the river. तो जो सेकंड रिवर बेसिन है तो ये दोस्तों आपको बताना है कि कौन से रिवर का है। तो इसका राइट आंसर रहेगा option number D that is Godavari river. Fifty third question पे चलते हैं दोस्तों। The second largest basin in peninsular India. अभी देखो पहले तो पूछा गया कि सेकंड लार्जेस्ट जो है हमारा रिवर बेसिन पूछा गया, अभी बात की गई है सेकंड लार्जेस्ट बेसिन की कहाँ पे, पेनिसुलर इंडिया में पूछा गया दोस्तों। तो पेनिसुलर इंडिया में सबसे सेकंड लार्जेस्ट बेसिन जो है वो कौन सा है, तो वो रहेगा आपका कृष्णा नदी का basin. Option number A that is Krishna basin इसका राइट आंसर रहेगा। 54 पे चलते हैं दोस्तों। The longest dam in India. So so आपको बताना है कि जो लॉन्गेस्ट डैम है भारत की वो कौन सी है। तो लॉन्गेस्ट डैम जो है भारत की दोस्तों कौन सी है वो, वो है दोस्तों हीराकुंड डैम। कौन सी है वो? हीराकुंड डैम, जो कि कौन सी नदी पे आती है? महानदी। कौन सी नदी पे आती है दोस्तों? महानदी। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों आपको पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 55 पे चलेंगे। Which one of the following river originates near Mahabaleshwaram. तो महाबलेश्वर के पास दोस्तों कौन सा रिवर जो है जो ओरिजिनेट होता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है। तो आपको दोस्तों इसका आंसर पता होना चाहिए। इसका राइट आंसर होगा option number B that is Krishna river. तो कृष्णा रिवर जो है महाबलेश्वर जो है महाराष्ट्र में वहां से ओरिजिनेट होता है, याद रखना है आपको। 56 पे चलते हैं। Indravati is the tributary of which river. Indravati जो है दोस्तों कौन से रिवर की जो ट्रिब्यूटरी है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो राइट आंसर रहेगा दोस्तों option number B that is Godavari river. तो गोदावरी नदी की जो ट्रिब्यूटरी है वो है इंद्रावती दोस्तों। चलो आइए फिफ्टी सेवन्थ क्वेश्चन पे। सतलुज, ब्यास, रावी, चिनाब एंड झेलम ये इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज हैं किसकी? तो पिछली वीडियो में भी बताया था और उससे पिछली वीडियो में भी मैंने आपको बताया था। तो इस वीडियो में ये आंसर डिस्कस देख लेते हैं इसका। तो इसका आंसर रहेगा option number C that is Indus. तो ये इंदस की जो है मेजर ट्रिब्यूटरीज ये मानी जाती हैं, याद रखना है आपको। चलो फिफ्टी पे आ जाइए। The river Ganga in its origin state is known है। जब वो ओरिजिन होता है, देखो जब रिवर गंगा ओरिजिनेट होता है उस टाइम पे उसको किस नाम से जो है ये जाना जाता है।
तो इसका राइट आंसर जो होगा दोस्तों दैट इज़ भागीरथी। तो क्या नाम होगा इसका? भागीरथी। तो रिवर गंगा जब ओरिजिनेट होता है गोमुख से तो भागीरथी के नाम से उसको जाना जाता है, और जब वो अलकनंदा के साथ मिल जाता है उसके बाद उसको रिवर गंगा का जो नाम है वो दिया गया है, राइट। चलो, तो रिवर गंगा और अलकनंदा आपस में मिले थे तो उस जगह का नाम क्या है? दैट इज़ देवप्रयाग। ये मैं आपको इस वीडियो में भी बता देता हूँ, देवप्रयाग उसका नाम है, ठीक है। तो पांच प्रयाग थे जो हमने फर्स्ट वीडियो में पढ़े थे, वो सारे के सारे पांच प्रयाग आपको उम्मीद है कि याद होंगे। चलो पढ़ते हैं फिफ्टी नाइन्थ क्वेश्चन की तरफ। फिफ्टी नाइन्थ हमारा क्वेश्चन है, dash in Assam is the largest river and island formed by the river Brahmaputra. तो आपको बताना है कि जो असम में है लार्जेस्ट रिवर एंड आइलैंड है जो कि फॉर्म हुआ है रिवर ब्रह्मपुत्र से, तो उसका नाम क्या है? उसका नाम आपसे दोस्तों पूछा गया है। तो उसका नाम है दोस्तों option number A that is Majuli. तो मोजोली जो असम में है वो दोस्तों वो लार्जेस्ट रिवराइन आइलैंड है जो कि रिवर ब्रह्मपुत्र से जो है बना है। तो ये पहले क्वेश्चन भी हमने ये डिस्कस किया है। सिक्सटीथ क्वेश्चन पे आ जाते हैं, क्वेश्चन नंबर साठवां। Which river is popularly known as Dakshin Ganga? तो दक्षिण गंगा के नाम से दोस्तों किसको जाना जाता है? तो ये क्वेश्चन दोस्तों हम बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं। इसका राइट आंसर का ऑप्शन बी द गोदावरी। इसको क्या बोला जाता है? गोदावरी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों, question sixty one, the Narmada river rises in the. तो जो नर्मदा रिवर है वो कहाँ से राइज होता है ये पूछा गया है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा दोस्तों option number A that is Amarkantak. तो अमरकंटक से जो है नर्मदा रिवर जो है राइज होता है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। चलो आ जाइए, एनआरसीपी की फुल फॉर्म पूछी गई है दोस्तों। एनआरसीपी का क्या मतलब है? तो एनआरसीपी का जो मतलब होता है वो होता है दोस्तों नेशनल रिवर कंजर्वेशन प्लान। तो नेशनल रिवर कंजर्वेशन प्लान ये पूछा जा सकता है कि एनआरसीपी की फुल फॉर्म क्या है, क्योंकि ये रिवर से रिलेटेड है तो इसलिए पूछा जा सकता है कि एनआरसीपी की full form that is national river conservation plan. चलो सिक्सटी थर्ड क्वेश्चन पे आ जाइए। The largest salt water lake in India. जो लार्जेस्ट साल्ट वाटर लेक है दोस्तों, salt water lake, largest salt water lake जो है ये दोस्तों इसका नाम पूछा गया है। तो इसका नाम क्या रहेगा? तो इसका नाम है दोस्तों option number C that is Chilka lake. इसका नाम क्या है? चिल्का लेक। पिछली वीडियो में हमने दोस्तों पढ़ा था कि राजस्थान में एक सलाइन वाटर लेक है, तो उसका नाम आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बताओगे, ठीक है। तो इस वीडियो में हम पढ़ रहे हैं लार्जेस्ट साल्ट वाटर लेक, तो उसका नाम क्या है दोस्तों? दैट इज चिल्का लेक, ठीक है दोस्तों। अब चिल्का लेक जो है दोस्तों इसको हम दोस्तों जो बोलते हैं लार्जेस्ट ब्रैकिश वाटर लेक भी बोलते हैं। ब्रैकिश वाटर का मतलब सेम वही आ गया कि सेलाइन वाटर लेक ही इसको बोला जाता है। अगर दूसरा मैं एक से आपसे पूछूं कि इनलैंड सॉल्ट वाटर लेक कौन सी है सबसे बड़ी, ठीक है, इंडिया की लार्जेस्ट इनलैंड, नाम याद रखना इनलैंड बोल रहा हूं मैं बीच में, इनलैंड सॉल्ट वाटर लेक, तो वो आएगी दोस्तों आपकी सांभर लेक। वो क्या आएगी? सांभर लेक। और लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक तो आप सभी को पता ही है वो लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक कौन सी है, दैट इज वुलर लेक, ठीक है जी। चलो आज ये क्वेश्चन नंबर 64 पे, What is the total length of river Krishna? तो टोटल लेंथ ऑफ जो रिवर कृष्णा है वो कितनी है दोस्तों? तो इसका राइट आंसर होगा 1400 kilometre. Option number C is the right answer. तो रिवर कृष्णा की टोटल लेंथ है 1400 किलोमीटर। क्वेश्चन नंबर 65 पे आ जाइए। The Ganga and Brahmaputra river join together and form dash before submerging into the Bay of Bengal. तो ये मैंने आपको दोस्तों पिछली वीडियो में भी जब मैं आपको बता रहा था तो फर्स्ट वीडियो में भी इसको एक्सप्लेन किया गया है। तो रिवर गंगा और ब्रह्मपुत्र जब मिलते हैं आपस में तो वहाँ पे क्या बनाते हैं, वहाँ पे बनाते हैं दोस्तों सुंदरवन डेल्टा, और उसके बाद वो बे ऑफ बंगाल में जाके सबमर्ज हो जाते हैं। ठीक है, चलो 66 पे आ जाइए। In the final stage before meeting the seas and ocean river breakup into various streams, और उनको क्या बोला जाता है? देखो क्या होता है कि जो समुंदर में या नदी किसी भी समुंदर में मिलने से पहले जो रिवर होती है वो ब्रेकअप हो जाती है वेरियस स्ट्रीम्स में, छोटे छोटे स्ट्रीम्स में वो है टूट जाती है। तो उन छोटे छोटे स्ट्रीम्स में जो टूटती है रिवर उनको क्या बोला जाता है? तो दोस्तों उनको बोला जाता है दैट इज डिस्ट्रीब्यूटरीज। तो उनको क्या बोला जाता है? डिस्ट्रीब्यूटरीज। ठीक है दोस्तों, चलो आ जाइए क्वेश्चन नंबर 67 पे। A lake formed when a meandering river is cut off from the main stream is known as। तो एक लेक कब बनती है जबकि एक मेंडरिंग रिवर जो है वो मेन स्ट्रीम से कट जाता है, मतलब एक रिवर जा रही है उससे एक रिवर मतलब कि मेंडरिंग रिवर जो है उससे कट हो गया, तो उस मेंडरिंग रिवर जो उससे कटता है उसको क्या बोला जाता है, ये पूछा गया है दोस्तों। उसको क्या बोला जाता है? तो उसको बोला जाता है दोस्तों ऑक्सबो lakes. उनको क्या बोला जाता है? ऑक्सबो lakes. ठीक है, याद रखना है आपको। क्वेश्चन नंबर 68 पे आ जाते हैं। River Brahmaputra takes a hair pin turns from. तो हेयर पिन टर्न जो है वो लेती है रिवर ब्रह्मपुत्र, तो आपको बताना है वो कहाँ से लेती है दोस्तों। तो इसका जो राइट आंसर होगा दैट इज नमचा बारवा। तो दोस्तों आप सभी को पता है कि जो ब्रह्मपुत्र रिवर है वो तिब्बत से ओरिजिन होता है। तिब्बत में या ओरिजिन होते होते जब वो आती है उसके बाद नमचा बरवा दोस्तों एक माउंटेन है जो कि चाइना में पड़ती है, मतलब तिब्बत में पड़ती है। तो वहाँ से जो है वो टर्न लेती है, न-, मतलब जिसको हम हेयर पिन टर्न बोलते हैं, वहाँ से टर्न लेती है और उसके बाद वो जाके इंडिया में घुसती है। ठीक है दोस्तों, अरुणाचल प्रदेश, ये आपको याद रखना है। चलो क्वेश्चन नंबर 69 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 69 हमारा क्या है वो देख लीजिए। What is the total length of river Ganga? तो अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों कि आपसे पूछा गया कि रिवर गंगा की जो टोटल लेंथ है वो कितनी है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा दोस्तों option number B, that is 2500 kilometre. 2500 kilometre इसका राइट आंसर रहेगा। चलो 70 पे आ जाते हैं। The drainage basin of the peninsular river in comparison to the Himalayan rivers. तो ये तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है और इसका आंसर आपको पता लग ही गया होगा। देखो himalayanrivers और penisularrivers, ठीक है, इसका मैंने आपको लास्ट में बताया भी था वहां पे कि पेनिसुलर रिवर और himalayanriver में से सबसे ड्रेनेज बेसिन किसका बड़ा होता है। तो दोस्तों किसका बड़ा होगा, आपको क्या लगता है किसका बड़ा होगा?
किसका बड़ा होगा? himalayanrivers का बड़ा होगा ना। तो इसमें ये क्या पूछा गया कि जो ड्रेनेज बेसिन है पेनिसुलर rivers का कंपैरिजन टू himalayanrivers, मतलब himalayanrivers के कंपैरिजन में तो क्या होगा? छोटा ही होगा, तो क्या होगा? स्मॉलर इन साइज। इसका ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। ठीक है दोस्तों, तो मतलब हिमालयन रिवर का ड्रेनेज बेसिन बड़ा, पेनिसुलर रिवर का ड्रेनेज बेसिन छोटा, तो आंसर आपको समझ में आ गया। चलो 71 पे आ जाइए। Ambala is located on the water divided between, जो अंबाला है वो कौन से रिवर के बीच में जो है, जो वाटर डिवाइड हुआ है उसके बीच में जो लोकेटेड है, तो इसका जो राइट आंसर रहेगा दोस्तों वो आपको क्या लगता है क्या रहेगा? इसका राइट आंसर रहेगा दोस्तों option number C, that is Indus and Ganga. तो इंदस और गंगा के बीच में जो पानी डिवाइड है उसके बीच में अंबाला जो है दैट इज लोकेटेड। 72 पे आ जाते हैं। The Amravati, the Bhavani, the Hemavati, the Kabini, तो ये किसकी ट्रिब्यूटरीज हैं, किसकी ट्रिब्यूटरीज हैं दोस्तों? तो इसका राइट आंसर जो रहेगा that is option number C, that is the Kaveri river. Amravati, Bhavana, Hemavati, Kabini, ये किसकी ट्रिब्यूटरीज हैं? कावेरी रिवर की। चलो आइए सेवेंटी थर्ड पे। सेवेंटी थर्ड हमारे पास क्वेश्चन है, the Brahmaputra river which flowing outside India, उसको किस नाम से जाना जाता है? दोस्तों ब्रह्मपुत्र रिवर जब भारत के बाहर फ्लो करता है तो उसको किस नाम से हम जानते हैं? उसको जानते हैं हम दोस्तों तसंगपो नाम से। किस नाम से जानते हैं? तसंगपो नाम से उसको जाना जाता है। चलो आज ये सेवेंटी फोर्थ क्वेश्चन पे, Himalayan rivers are perennial because, Himalayan river perennial क्यों होते हैं? तो दोस्तों हमने फर्स्ट वीडियो में आपको परनियल और नॉन परनियल rivers के बारे में बताया था कि हमने बोला था कि himalayanrivers जो परनियल होते हैं, पर परनियल का मतलब क्या है यहाँ पे मैं आपको फिर से बता देता हूँ। परनियल का जो मतलब होता है that is the constant flow, समझ रहे हो, कांस्टेंट फ्लो मतलब एक जैसा फ्लो। तो मतलब हिमालयन रिवर को परनियल क्यों बोला जाता है, क्यों बोला जाता है यहाँ पे ये पूछा गया है। तो यहाँ पे इसलिए इनको बोला जाता है क्योंकि melting of snow resulting in the flow of water, तो जो स्नो गिरती रहती है बार बार, स्लो मेल्ट होती रहती है, जिसके कारण पानी का फ्लो जो है वो एक जैसा रहता है। समझ आई बात? चलो आ जाइए सेवेंटी फिफ्थ क्वेश्चन पे। Ahmedabad town is situated on the bank of river. जो अहमदाबाद टाउन है दोस्तों, आपसे पूछा गया कि कौन से रिवर के तट पे वो लोकेटेड है, तो इसका जो राइट आंसर रहेगा दोस्तों वो रहेगा साबरमती। राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? साबरमती। तो अहमदाबाद टाउन जो है वो साबरमती रिवर के तट पे है। चलो आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, सेवेंटी सिक्स पे। Which dam is built across the Sutlej river. तो सतलुज रिवर के किनारे दोस्तों कौन सी, अ, सतलुज अक्रॉस, हाँ सतलुज रिवर के पास कौन सी डैम जो है बिल्ड की गई है सतलुज रिवर पे? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा दोस्तों वो रहेगा option number B, that is Bhakra Nangal dam. तो भाखड़ा नंगल डैम जो सतलुज रिवर पे बनाई गई है दोस्तों, याद रखना है। चलो आ जाइए 77 पे। The river which carries large quantity of water every year to the seas. सबसे ज़्यादा पानी जो लेके जाता है समुद्र में, सबसे ज़्यादा क्वांटिटी में पानी हर साल समुद्र में जो लेके जाता है वो रिवर कौन सा है दोस्तों? तो दोस्तों उसका आंसर जो रहेगा वो है आपका option number C, that is Amazon. तो वो आंसर क्या रहेगा दोस्तों? Amazon river.
तो अमेज़न रिवर कहाँ पे है दोस्तों? That is in South America. South America में ये रिवर पड़ता है अमेज़न रिवर, और सबसे ज़्यादा क्वांटिटी में ये पानी हर साल जो है समुद्र में छोड़ता है। चलो आ जाइए सेवेंटी एट्थ क्वेश्चन पे। The world longest river is, world का दोस्तों लॉन्गेस्ट रिवर कौन सा है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए नाइल। तो नाइल इज द वर्ल्ड का लॉन्गेस्ट रिवर, आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 79 पे आइए, which of the following is not a tributary of the Ganga. तो गंगा की दोस्तों आपको बतानी है इनमें से कौन सी ट्रिब्यूटरी नहीं है। तो इसका राइट आंसर होगा option number D, that is Chambal. तो दोस्तों चंबल किसकी ट्रिब्यूटरी, अगर गंगा नहीं है तो ये है यमुना, यमुना की ये ट्रिब्यूटरी है दोस्तों, ये आपको याद रखना है। ठीक है दोस्तों, चलो आ जाइए एटीथ क्वेश्चन पे। The peninsular river have their, have their source in, ये दोस्तों हैव देयर दो बार आ गया, इसको काट लो एक बार। जो पेनिसुलर रिवर है उनका सोर्स कहाँ पे है? तो अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, इनका को इनका कहाँ पे सोर्स होता है? That is in the Western Ghats. कहाँ पे होता है? इन द वेस्टर्न घाट्स। अच्छा क्वेश्चन है कि पेनिसुलर रिवर का सोर्स है वेस्टर्न घाट्स। 81 पे आइए, ये Srinagar is situated on the bank of river. जो श्रीनगर है दोस्तों कौन से रिवर के बैंक पे, कौन से रिवर के तट पे जो है सिचुएटेड है? तो आपको ऑप्शन है दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा, that is on the bank of river Jhelum. चलो 82 पे आ जाइए, जमशेदपुर स्टील प्लांट। अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, जमशेदपुर का जो स्टील प्लांट है is located and the confluence of the river Subhar, Subarnarekha and Subarnarekha और कौन से रिवर के जो बीच में जो है जमशेदपुर स्टील प्लांट जो है वो पड़ता है दोस्तों। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा option number A, that is Damodar. Damodar और सुबर्णरेखा के बीच में जमशेदपुर स्टील प्लांट जो है वो पड़ता है। आ जाइए एटी थर्ड पे, रिवर दामोदर कहाँ पे ख़त्म होता है दोस्तों? रिवर दामोदर जो है दोस्तों कहाँ पे ख़त्म होता है, ये आपसे पूछा गया है। तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों option number B, that is Hooghly. तो हुगली में जो है रिवर दामोदर जो है वो ख़त्म होता है। आ जाइए एटी फोर्थ क्वेश्चन पे, नागा अर्जुना सागर डैम इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसको मार्क कर लीजिए, अक्सर बहुत बार पेपर में इसको पूछा गया है। नागा अर्जुना जो सागर डैम है वो कौन से रिवर के पास कंस्ट्रक्टेड की है, कौन से रिवर पे कंस्ट्रक्ट की गई है? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों option number D, that is Krishna river. तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? Option number D, that is Krishna river. Krishna river पे जो है नागा अर्जुना सागर डैम जो है उसको कंस्ट्रक्ट किया गया। एट्टी फिफ्थ पे आ जाइए दोस्तों, केनाल इरिगेशन जो कि वाइडली प्रिविलेटेड है in the following state of India कौन सी है? देखो केनाल इरिगेशन यहाँ पे ये पूछा गया है कि जो केनाल इरिगेशन है हम कौन सी स्टेट में, भारत के कौन से स्टेट में जो है सबसे ज़्यादा जो है केनाल इरिगेशन यूज़ करते हैं, यूज़ करते हैं। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा option number A, that is Punjab. Question number 86, world largest dam is, तो वर्ल्ड की लार्जेस्ट डैम कौन सी है? तो वर्ल्ड की लार्जेस्ट डैम है दोस्तों that is Three Gorges, that is in China. तो आपको याद रखना है कि थ्री जॉर्ज जो कि चाइना में है वर्ल्ड की लार्जेस्ट डैम है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है।
Next question 87, which river has its source outside of India? कौन सा रिवर है जिसका सोर्स जो है भारत के बाहर है? इनमें से पूछा गया, इन, इन, इनमें से पूछा गया है भारत में से आउटसाइड सोर्स किसका है? तो यहाँ पे आपको दिख ही रहा होगा कि किसका आउटसाइड सोर्स है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। इसका सोर्स कहाँ पे है? दैट इज इन तिब्बत, ठीक है, तिब्बत। अभी तो पता लगेगी आपको काफ़ी ज़्यादा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाइए, question number 88, which is the largest fresh water lake in north east India? देखो ध्यान से पढ़ना है क्वेश्चन को। लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक तो पूछा है, पर कहाँ पे पूछा गया है? नॉर्थ ईस्ट इंडिया में। कहाँ पे पूछा गया है? नॉर्थ ईस्ट इंडिया में। तो आपसे पूछा गया कि नॉर्थ ईस्ट इंडिया में लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक कौन सी है? तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होता है लोकतक लेक। कहाँ पे? लोकतक लेक। कहाँ पे? ये नॉर्थ ईस्ट इंडिया में, और ये लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है, याद रखना आपको। 89 पे आ जाइए, name the city which was called as city of lakes. कौन सी सिटी है दोस्तों जिसको सिटी ऑफ लेक के नाम से बोला जाता है? तो उसका रा-, उसका सही उत्तर होगा option number B, that is Bhopal. तो उसका राइट आंसर क्या होगा? Option number B, that is Bhopal. देखो यहाँ पे क्या कॉल्ड एज बोला जाता है, तो एक होता है नोन एज, जाना जाता है, ठीक है, नॉन एज, तो उसमें आएगा उदम, उदयपुर दोस्तों, उसका राइट आंसर होगा। और इसमें बोला गया है कि किसको बोला जाता है city of lakes, that is Bhopal. चलो आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन 890 पे, name the state in which the Dal lake is located. तो कौन सी स्टेट है जिसमें डल लेक जो है वो लोकेटेड है जी? तो ये आपको सरल सा आंसर है, इसका आप बता दोगे option number D, that is Jammu and Kashmir. तो जम्मू, जम्मू एंड कश्मीर में जो है डल लेक जो है सिचुएटेड है, ये आप सभी को पता है। 91 पे आ जाइए दोस्तों, Kolkata is situated on the bank of river. तो अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों कि कोलकाता जो है कौन से बैंक, कौन से रिवर के बैंक पे जो है सिचुएटेड है। तो इन सभी का आंसर आप मैक्सिमम लोग जानते होंगे। तो option number B Hooghly is the right answer, जिसमें दामोदर नदी जो है वो आके मिक्सअप होती है, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। Option number 92, question number 22, which river in India crosses the top, tropic of Cancer twice. तो कौन सी नदी है भारत की जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को दोस्तों दो बार जो है क्रॉस करती है? बहुत अच्छा क्वेश्चन जो है ये पूछा गया आपसे। इसका राइट आंसर रहेगा दोस्तों option number D, that is Mahi river. तो माही रिवर जो है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को दो बार क्रॉस करती है, याद रखना है आपको। नाइन्टी थर्ड क्वेश्चन पे आ जाते हैं दोस्तों, Vitasta is the Rigvedic name of which river. तो बितस्ता जो है ऋग्वैदिक नाम है किसी रिवर का, तो किस रिवर का है ये आपसे पूछा गया है। तो इसका राइट आंसर रहेगा option number A, that is Jhelum. तो येलम इसका राइट आंसर रहेगा। मैंने आपको बताया दोस्तों ये ऋग्वैदिक नेम सारी पहली वीडियो में जब एक्सप्लेन किया उसमें सब बताया गया है। तो अगर आपने वीडियो नहीं दी है तो इसके डिस्क्रिप्शन में भी मैं आपको उसका लिंक जो है, उस वीडियो का लिंक जो है प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहाँ से देख लीजिएगा। Question number 94, which river is most prominent river in Rigveda. तो ऋग्वेदा का मोस्ट प्रोमिनेंट रिवर दोस्तों किसको बोला जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा option number A, that is Saraswati river. तो सरस्वती को दोस्तों ऋग्वेदा का मोस्ट प्रोमिनेंट रिवर जो है बोला जाता है। नाइन्टी फिफ्थ पे आ, आ जाते हैं, which dam is build on Mahanadi. Mahanadi पे कौन सी डैम जो है बिल्ड की गई है? तो अभी आपको याद हो ही गया होगा क्योंकि दो तीन बार मैं बता चुका हूँ इसके बारे में। तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों option number B, that is Hirakud dam. तो हीराकुंड डैम जो है किस पे बनाई गई है? That is on Mahanadi river. 96 पे आते हैं दोस्तों, on which river is the Dhuandhar fall located. Dhuandhar fall जो है कौन से रिवर पे दोस्तों है? तो इसका राइट आंसर होगा option number A, that is Narmada river. तो नर्मदा रिवर पे जो है धुआंधर फॉल लोकेटेड है, आपको याद रखना है।
97 पे आ जाइए दोस्तों, meeting place of Alaknanda and Bhagirathi, उसको किस नाम से जाना जाता है? तो देखो मैंने आपको अभी पीछे बताया कि भागीरथी जब निकलती है गोमुख से, तो सॉरी गंगा जब निकलती है गोमुख से तो उसको हम भागीरथी के नाम से जानते हैं, राइट, ये तो पता लग गया आपको। फिर मैंने आपको बताया कि भागीरथी और अलकनंदा आपस में मिलती हैं, तो मिलने के बाद जो है गंगा रिवर जो है वहाँ से उसको नाम दिया जाता है गंगा रिवर का, अलकनंदा और भागीरथी के मिलने के बाद। तो मैंने आपको ये भी बताया कि जो मीटिंग प्लेस है जहाँ पे अलकनंदा और भागीरथी मिलती हैं उसको क्या बोला जाता है, उसको बोला जाता है दोस्तों देवप्रयाग। आपको याद रखना ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। उसको क्या बोला जाता है, देवप्रयाग उसको बोला जाता है। अब विष्णु प्रयाग क्या है, कर्णा प्रयाग क्या है, रुद्रा प्रयाग क्या है, ये सब मैंने आपको फर्स्ट वीडियो में जो है डिस्कस किया अच्छे से, अब वहाँ पे इसको देख लीजिएगा। चलो आज है ninety eighth, which of the following river did not discharge its water in the Arabian Sea. तो कौन सा रिवर है जो अपने पानी को डिस्चार्ज नहीं करता अरेबियन सी में? अरेबियन सी में मतलब अरेबियन सी कहाँ पे पड़ता है आपको दोस्तों? वेस्ट फ्लोइंग rivers, जितने भी वेस्ट फ्लोइंग rivers हैं वो कहाँ गिरेंगे? अरेबियन सी में जाके गिरेंगे, ये तो आपको समझ आ गया। तो इसमें से ये पूछा गया कि कौन सा रिवर जो है अरेबियन सी में अपना पानी नहीं गिराता है। तो इसके ऑप्शन हैं और इसका आंसर क्या रहेगा? इसका आंसर रहेगा option number D, that is Mahanadi, right. इसका आंसर क्या रहेगा दोस्तों? महानदी। ठीक है दोस्तों, चलो आ जाइए। What is the another name of Chenab? Another name of Chenab का मतलब हो गया इसका ऋग्वैदिक नाम ही पूछ लिया उन्होंने चिनाब का। तो चिनाब का ऋग्वैदिक नाम क्या है दोस्तों? इसका राइट आंसर रहेगा that is option number C दोस्तों, अश्किनी। तो अश्किनी इसका नाम है दोस्तों, आपको याद रखना। चंद्रभागा के नाम से भी दोस्तों चिनाब रिवर को जाना जाता है, ये मैं आपको बता दूं। चंद्रभागा, चंद्रभागा के नाम से भी चिनाब रिवर को बोला माना जाता है, जाना जाता है। क्यों जाना जाता है ये भी मैंने आपको वीडियो में बताया कि चंद्र और भागा दो अलग अलग स्ट्रीम थी, जब वो आके मिलती हैं तब वहाँ पे चिनाब की फॉर्मेशन जो है वहाँ से होती है। तो ये भी मैंने आपको बताया था, ठीक है। चंद्रभागा के नाम से भी इसको जाना जाता है। लास्ट क्वेश्चन आज का, which of the following river originate in the Pushkar valley of the Aravalli hill. तो अरवली हिल की पुष्कर वैली से कौन सा रिवर जो है वो ओरिजिनेट होता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो right answer is Luni river. तो लूनी रिवर जो है इसका राइट आंसर रहेगा। उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगी हो, आपने सारे के सारे क्वेश्चन जो है देखे होंगे और उसके आंसर भी दिए होंगे और आपने काफ़ी अच्छे जो है स्कोर भी किए होंगे दोस्तों। उम्मीद यहाँ यही करता हूँ। तो दोस्तों हमारे चैनल पर आए हुए वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, हमें आपकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आप वीडियो को शेयर भी ज़रूर करें और अगर फर्स्ट टाइम चैनल में आ रहा है सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। Thank you friends, thanks for watching and have a nice day.